सोमवार की रात 11 बजे की दरमियान खापरखेड़ा थाना क्षेत्र अंतर्गत कामठी तहसील के बाबुल खेड़ा स्थित एक रिटायर्ड जज के फार्म हाउस पर नौ लोगों ने डकैती का प्रयास किया। आरोपियों ने फार्म हाउस के नौकर को बंधक बनाकर मारपीट की। फार्म हाउस में एक तलघर बना हुआ है और उस तलघर में बड़ी मात्रा में संपत्ति रखी हुई है, ऐसी जानकारी आरोपियों के पास थी। नासिक के सेशन कोर्ट रिटायर्ड जज अनिल मोहबे की पत्नी शुभांगी मोहबे के नाम यह फार्म हाउस है। फार्म हाउस में वृद्ध अनंत राव रांगडाले उम्र चौहत्तर वर्ष रखवाली करता है। अनंत राव को मारपीट करने के बाद फार्म हाउस में आरोपियों को तलघर नहीं मिला तो आरोपी वहां लगे सीसीटीवी का वाईफाई मॉडेम और टॉर्च साथ ले गए, जिसका मूल्य मात्र इक्यावन सौ रुपए है। फार्म हाउस की मालकिन शुभांगी महोबे ने खापरखेड़ा थाने में शिकायत दर्ज की। स्थानीय अपराध शाखा nagpur ग्रामीण और खापरखेड़ा पुलिस ने मामले की जांच शुरू की तो खापरखेड़ा थाने के नीलेश बिजवाड़ और स्थानिक अपराध शाखा टीम के वीरेंद्र नरड़ और राजू रेवतकर, इनको पारशिवनी तहसील सलाई निवासी आरोपी आकाश हरिजन तांडेकर इस घटना में शामिल हो सकता है, यह जानकारी मिली। वृद्ध ने बताया, हुलिये जैसा आकाश की कदकाठी होने से अपराध शाखा और खापरखेड़ा की पुलिस टीम ने आकाश को हिरासत में लिया। इसके बाद राष्ट्रपाल उर्फ मंत्री मधुकर मेश्राम उम्र 29 वर्ष निवासी पीपला, बॉबी लाहुनू पात्रे उम्र 23 वर्ष निवासी कन्हान, अखिलेश मुनेश्वर सोमकुवर उम्र 24 वर्ष निवासी कन्हान, सुनील मनीष धुर्वे उम्र 24 साल निवासी पीपला, अजय मुरलीधर शिम्बे उम्र 24 साल निवासी बड़ौदा मौदा, शामू रामू पात्रे उम्र 28 वर्ष निवासी कन्हान, इन्हें भी हिरासत में लिया गया है। सोमवार रात 11 बजे से मंगलवार की सुबह 8 बजे तक यह कार्रवाई चलती रही। घटना को अंजाम और साजिश रचने वाले चार आरोपी फरार है, उनकी तलाश जारी है। सभी आरोपी मऊदा, कन्हान, खापरखेड़ा और कोराड़ी थाना हद के होने से इन आरोपियों ने ऐसे कई घटनाओं को अंजाम दिया हो, ऐसा कयास लगाया जा रहा है। कामठी थाने की टीम भी आरोपियों से पूछताछ करने वाली है, ऐसी जानकारी मिली है। पुलिस अधीक्षक विजय मगर इन घटना को लेकर गंभीर दिखाई दिए। सोमवार को एसपी मगर खापरखेड़ा थाने आए थे। घटना की उन्होंने पूरी जानकारी ली थी और आरोपियों को जल्द पकड़ने के निर्देश दिए थे। घटना के बाद मात्र 24 घंटे में पुलिस ने मामले को सुलझा लिया। यह कार्रवाई SP Vijay Magar, additional SP Rahul Makhinkar, इनके आदेश से स्थानिक अपराध शाखा पुलिस निरीक्षक ओम प्रकाश कोकाटे, खापरखेड़ा थाने के पुलिस निरीक्षक हृदयनाथ यादव, इनके मार्गदर्शन में अपराध शाखा के एपीआई अनिल राउत, आशीष मुंगेले, राजू रेवतकर, साहिबराव बहाले, शैलेश यादव, उमेश फूलबेल, विनोद काले, प्रणय बनाफर, किशोर वानखेड़े, वीरेंद्र नरड़, खापरखेड़ा थाने के एपीआई दीपक कांगरेडवार, उमेश ठाकरे, राजू भोयर, आशीष भूरे, नुमान शेख, प्रमोद भोयर, मुकेश वाघड़े और नीलेश बीजवाड़ इन्होंने की। खापरखेड़ा से INBCN NEWS के लिए कैमरामैन आशीष राउत के साथ अरुण महाजन की रिपोर्ट।